Everyone, welcome back to my channel. इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर निकल कर रही वह है यूपी बोर्ड रिजल्ट 2021 को लेकर कि यूपी बोर्ड के छात्रों को रोल नंबर नहीं मिल पाया तो वो अपना परिणाम कैसे देख पाएंगे। तो इसमें देखिए यहाँ पे बताया गया है इस न्यूज़ में कि यूपी बोर्ड रिजल्ट 2021 यूपी बोर्ड को नहीं दिए थे इस बार रोल नंबर, ऐसे देख पाएंगे अपना रिजल्ट। तो छात्र अपना रिजल्ट कैसे देख पाएंगे इसके बारे में बताया गया। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद यूपी बोर्ड हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के विद्यार्थी अपना परीक्षा परिणाम पहले की तरह आसानी से देख पाएंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि बोर्ड परीक्षा रद्द होने के कारण उन्हें अपना अनुक्रमांक नंबर नहीं मिल पाया। ऐसे में उन्हें अपना परिणाम को देखने के लिए विद्यालयों का सहारा लेना होगा। आपको बता दें कि विद्यार्थियों को अपना परीक्षा परिणाम अपनी नामांकन संख्या या पंजीकरण संख्या की मदद से बोर्ड वेबसाइट पर लॉगिन करके देखना होगा। जिन विद्यार्थियों के पास अपने नामांकन या पंजीकरण संख्या नहीं होगी उन्हें विद्यालय जाकर उसे लेना होगा। बता दें कि इस बार कोरोना संक्रमण के कारण बोर्ड परीक्षा नहीं हुई, लिहाजा विद्यार्थियों को न प्रवेश पत्र मिले न रोल नंबर मिल पाए। ऐसे में पिछले साल तक विद्यार्थी अपना रोल नंबर डालकर परीक्षा परिणाम देख रहे थे, लेकिन इस बार रोल नंबर न मिलने के कारण नामांकन या पंजीकरण संख्या के माध्यम से परिणाम जारी किया जाएगा। आपको बता दें कि इसमें अब जिला विद्यालय निरीक्षक जो कि आगरा के हैं मनोज कुमार ने बताया कि 1 जुलाई से विद्यालय खुल गए और बोर्ड परीक्षा परिणाम कभी भी जारी हो सकता है। लिहाजा बोर्ड ने विद्यालयों को सभी विद्यार्थियों की रोल लिस्ट भेजकर उसका सत्यापन करने के निर्देश दिए। इसमें विद्यालय विद्यार्थियों के कागजा कागजों में दर्ज जानकारी से सत्यापित करेंगे कि कहीं उसमें कोई गलती तो नहीं है। संशोधन होने पर बोर्ड कार्यालय को व्हाट्सएप पर संशोधन कराया जाएगा। यह काम 10 जुलाई तक कर लेने के निर्देश हैं। हालांकि 10 जुलाई के बाद ही आपका जो बोर्ड जो रिजल्ट है उसको जारी किया जाएगा। यहाँ पे बोर्ड चाहता है कि इस पूरा होने के बाद ही परिणाम जारी किया जाए ताकि विद्यार्थियों की जानकारी में कोई गलती ना रहे। तो यही रहा आज का जो सबसे बड़ा खबर। अगर आपको इसी तरह की खबरों को से आप अपडेट रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन के आल पे प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलूंगा एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।